पितृ पक्ष में पितृ दोष से मुक्ति पाने का रामबाण तरीका जिसे स्वयं ब्रह्मदेव ने बताया है। जैसा कि हम जानते हैं कि पितृ पक्ष का समय चल रहा है और यह समय पितृदोष निवारण के लिए बहुत ही उत्तम होता है। साथ ही पितरों की मुक्ति के लिए भी इस समय को अनुकूल माना गया है। पितृपक्ष में हम लोग पिंडदान, तर्पण, ब्राह्मण भोजन आदि कराते हैं ताकि पितर हम पर प्रसन्न हों और यह हमारा कर्तव्य भी बनता है कि हमें जो यह जीवन मिला है ये हमारे पूर्वजों की ही then है, इसलिए हम पर पितृ ऋण होता है और इस ऋण के लिए यह हमारा कर्तव्य बनता है कि हम अपने पितरों का सम्मान करें। हमारे पास जो कुछ भी है उसके लिए हम अपने पितरों के प्रति कृतज्ञता का भाव रखें। इससे हमारे पूर्वज प्रसन्न होते हैं। मित्रों, पितृपक्ष में हम लोग पितृदोष के निवारण तथा पितरों की मुक्ति के लिए विभिन्न कार्य करते हैं, जिसे उपाय भी कह सकते हैं। आज हम आपको एक ऐसा सरल तरीका बताने जा रहे हैं जो कि पितृदोष निवारण का अचूक तरीका है। इसे स्वयं ब्रह्मा जी ने बताया है। इसका उल्लेख ब्रह्मवैवर्त पुराण में मिलता है, जहां ब्रह्मा जी श्राद्ध की अधिष्ठात्री देवी स्वधा देवी की महिमा का गुणगान कर रहे हैं। ब्रह्मवैवर्त पुराण में उल्लेख आया है कि यदि स्वधा शब्द का उच्चारण मात्र कर लिया जाए तो मनुष्य तीर्थ स्नायी हो जाता है, यानी कि मनुष्य स्वयं ही तीर्थ के समान हो जाता है। वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है और वह वाजपेय यज्ञ के समान फल का अधिकारी हो जाता है। ब्रह्मवैवर्त पुराण में आगे वर्णन मिलता है कि यदि स्वधा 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 इस प्रकार यदि तीन बार स्मरण किया जाए तो श्राद्ध और तर्पण के फल पुरुष को प्राप्त हो जाते हैं। जो मनुष्य स्वधा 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 इस पवित्र नाम का तीनों काल में संध्या में पाठ करता है, उसकी सभी इच्छा पूर्ण होती है। जो मनुष्य स्वधा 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 इस पवित्र नाम का तीनों काल में संध्या में पाठ करता है, उसकी सभी इच्छा पूर्ण होती है। मित्रों, चूंकि स्वधा देवी श्राद्ध की अधिष्ठात्री देवी हैं, इसलिए श्राद्ध काल में या श्राद्ध के अवसर पर स्वधा देवी के पवित्र नाम का स्मरण जरूर करना चाहिए और स्वधा देवी के स्वधा स्तोत्र को जरूर सुनना चाहिए। ऐसा करने से सौ श्राद्धों का पुण्य मिलता है और पितर संतुष्ट हो जाते हैं।
और उन्हें मुक्ति मिलती है। मित्रों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। धन्यवाद।